अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक का नाम है dominance relation, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। बेसिकली यहाँ पे फिजियोलॉजिकल इफेक्ट देखना है एक अलील का दूसरे अलील के ऊपर, और जो कि मौजूद है in सेम लोकस, एक लोकस के ऊपर एक अलील का दूसरे अलील के ऊपर फिजियोलॉजिकल इफेक्ट को हम आपको नाम देते हैं dominance relationship का नाम देते हैं। इसको स्टडी करने के लिए एक कंडीशन है, वो है हेटेरोजाइगस स्टेट। मतलब आपने पूरा टॉपिक पढ़ना है, पर जिस जगह पे आगे आपने स्टडी करना है वो हेटेरोजाइगस स्टेट है। चलिए देखते हैं dominance relationship कितने टाइप्स के हैं। सबसे पहले टाइप का नाम है complete dominance. मेरे पास मैं एग्जांपल दूंगा, एक मटर का दाना है राउंड, एक मटर का दाना है रिंकल। राउंड के पास आर कैपिटल आर कैपिटल है, रिंकल के पास आर स्मॉल आर स्मॉल है। गैमेट्स बनते हैं, आर कैपिटल आ गया गैमेट्स में, आर स्मॉल आ गया गैमेट्स में। जब आपस में मिलेंगे तो आर कैपिटल आर स्मॉल आ जाएगा और ये एफ वन होगा। आप मुझे बताएं इसकी शेप क्या है, आप फौरन कहेंगे सर ये राउंड है और ये हेटेरोजाइगस है। देखो ना, एक आर कैपिटल एक आर स्मॉल है, ये हेटेरोजाइगस है। इसमें एक जो आपके सामने आर डोमिनेंट है, ये आर रिसेसिव को शो ही नहीं करने दे रहा, उसके ऊपर एक्सप्रेस हो चुका कंप्लीटली। ऐसे relationship को नाम देते हैं complete dominance है। मतलब हेटेरोजाइगस स्टेट में जाके हमने देखा कि एक अलील कंप्लीटली डोमिनेंट है to over the other allele, दूसरे अलील के ऊपर। Other allele which is recessive, जो कि दूसरा अलील क्या बेटा रिसेसिव है, फंक्शनली क्या है बेटा हाइड है। ऐसे relationship को नाम देते हैं complete dominance, जिसमें एक अलील कंप्लीटली डोमिनेंट होता है दूसरे अलील से। Incomplete dominance में क्या होता है, बेसिकली in 1899 को कार्ल कोरेंस से हमें बताया कि फ्लावरिंग प्लांट है जिसका नाम है फोर ऑफ क्लॉक। एक का कलर है रेड कलर, एक का कलर है व्हाइट कलर। रेड कलर के हम यूज करते हैं R one R one, white colour के हम यूज करते हैं आर टू और आर टू। in दोनों के आगे गैमेट्स बनाते हैं, आपको पता है आर वन आर वन एक आगे आ गया, आर टू आर टू एक आगे आ गया गैमेट्स के अंदर। जब आपस में मिलेंगे तो क्या बनेगा, आर वन और आर टू बन जाएगा। इसका जो कलर है वो पिंक कलर है, ना कि रेड कलर है ना कि व्हाइट कलर है। in दोनों का मिला जुला जो सेंटर में आता है इंटरमीडिएट, वो आ गया पिंक कलर एफ वन का। ये क्या आर वन आर टू, ये हेटेरोजाइगस है। और हेटेरोजाइगस क्या आया, Incomplete आया, ना रेड आया ना व्हाइट आया। इसको कहते हैं they are called heterozygous state पे जाके they are called incomplete dominance है। मतलब कि हेटेरोजाइगस स्टेट में जाके पता लगा कि बोथ अलील एक्सप्रेस इंटरमीडिएट, दोनों ने इंटरमीडिएट अपने आप को एक्सप्रेस किया, पर किस स्टेट में जाके, हेटेरोजाइगस स्टेट में जाके। फिनोटाइप के लिहाज से as compare to homozygous phenotypic expression. तो होमोजाइगस में देखिए एक तो रेड था और एक क्या था बेटा व्हाइट था। in दोनों के लिहाज से ये जो हेटेरोजाइगस वाला आया था इसने बेटा अपने आप को कैसा शो किया, इंटरमीडिएट। इस relationship को नाम देते हैं Incomplete dominance है।
codominance में हमारे पास एग्जांपल है ब्लड ग्रुप सिस्टम, बड़े टाइप्स के हैं, एक है ए बी ओ, एक है एम एन, एक है एम एन एस, एक है आर एच सिस्टम है। हम बेसिकली ए बी ओ ज़्यादा पढ़ते हैं, पर आज मैं जो आपको एग्जांपल दूंगा वो एम एन ब्लड ग्रुप सिस्टम के दूंगा। हमारे पास एम एन ब्लड ग्रुप जो सिस्टम है ये कार्ल लैंडस्टेनर और लेविन, इन दोनों साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया। इन्होंने बताया एक जीन है एल, इसके आगे दो कॉपीज है, एक है एल एम और एक है एल एन। अगर किसी के पास कॉपी होगी एल एम एल एम की तो एंटीजन बनेगा एम एंटीजन, उस इंसान का ब्लड ग्रुप क्या होगा, एम ब्लड ग्रुप, क्योंकि एम वाला एंटीजन है। अगर किसी इंसान के पास एल एन एल एन है, ये अलील का पेयर है, इस अलील के पेयर की वजह से एन एंटीजन बनेगा और उस पर्सन का ब्लड ग्रुप क्या होगा, एन ब्लड ग्रुप होगा। ठीक हो गया। अगर किसके पास एल एम एल एन ये अलील का पेयर है, उसके ब्लड ग्रुप के पास एंटीजन दोनों होगी, एम एंटीजन भी होगा और एन एंटीजन भी होगा, उस पर्सन का ब्लड ग्रुप क्या होगा, एम एन ब्लड ग्रुप होगा, जैसे ए बी ब्लड ग्रुप कह सकते हैं आप। ये जो एम एन ब्लड ग्रुप है, आप मुझे बताओ यहाँ पे ये तो नहीं मैंने कहा कि एम ज्यादा शो हो रहा है, एन ज्यादा शो हो रहा है, या एन कम शो हो रहा है, एम ज्यादा हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है, दोनों इक्वली एक्सप्रेस कर रहे हैं। और ये कौन सी स्टेट है, हेट्रोजाइगस, दोनों डिफरेंट है ना। हेट्रोजाइगस स्टेट में जाके देखें दोनों अलील्स ने एक्सप्रेस किया इंडिपेंडेंटली, दोनों अपने आप को जाहिर कर रहे हैं, दोनों इक्वली एक्सप्रेस हो रहे हैं। तो अगर हेट्रोजाइगस स्टेट में जाके दोनों अलील इक्वली एक्सप्रेस होंगे, ऐसे बेटा आप relation को नाम देते हैं, they are called codominance है। तीसरा relationship जो हमारे पास मौजूद है, they are called over dominance. इसके लिए एग्जांपल है ड्रोसोफिला की आई कलर। एक ड्रोसोफिला का आई कलर है रेड आई कलर, एक ड्रोसोफिला का आई कलर है white eye colour. Red eye colour कब आता है, जब डब्ल्यू प्लस होगा, डब्ल्यू प्लस ये जीन्स का पेयर होगा या अलील का पेयर होगा। ये अलील का पेयर जिसमें प्लस प्लस नहीं है तो कौन सा कलर आएगा, व्हाइट आई कलर है। मैं इन दोनों को आपस में क्रॉस मैच करवाता हूँ, गैमर्स बनाते हैं, दोनों सेम है तो आगे गैमर्स में एक जाएगा अलील का पेयर, इसमें भी एक जाएगा। जब आपस में मिलेंगे तो ये वाली ड्रोसोफिला पैदा होगी। तो इस ड्रोसोफिला के पास क्या है, डब्ल्यू पॉजिटिव भी है और डब्ल्यू भी है। आप देखें हेट्रोजाइगस कंडीशन बना दी, दोनों डिफरेंट है, पर इसकी आंखों का कलर ना रेड है ना आंखों का कलर वाइट है। ये आंखों का कलर कौन सा, फ्लोरिसेंट पिगमेंटेड आईज है, चमकदार आंखों का कलर नजर आया। तो यहाँ पे हेट्रोजाइगस स्टेट पे जाके आपको पता लगा कि दोनों अलील्स एक्सप्रेस हुई हैं, पीछे के लिहाज से एक्सीड क्वांटिटी में बहुत ज्यादा एक्सप्रेस होना, they are called over dominance है as compare to homozygous phenotypic expression. यहाँ पे होमोजाइगस में व्हाइट आई कलर था, वहां पे रेड आई कलर था, पर जब हेट्रोजाइगस आया तो वहां पे एक्सप्रेशन क्या हो गया, एक्सीड हो गया, बहुत ज्यादा जाहिर हुआ क्वांटिटी के लिहाज से। आप ऐसे relationship को नाम देते हैं, they are called over dominance है। जज़ाकल्लाहु खैर।